हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA Power के स्टॉक के बारे में। अगर आप TATA Power के शेयर होल्डर हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये जो वीडियो है वो है Q4 से रिलेटेड। Q4 result से रिलेटेड खबर आपको निकल के आती हुई देखने को मिलने वाली है। एंड डेफिनेटली जैसे मैंने आपको पहले भी काफ़ी बार कहा है कि कंपनी अपने शेयर होल्डर्स का ध्यान रखती है और वही दोस्तों जो ध्यान है वो आपको आता हुआ देखने को मिलेगा Q4 numbers में। मतलब क्या वो आपको इस वीडियो में मिलेगा, एक कंपनी आपको तोहफा देने जा रही है, या फिर कह सकते हैं कि देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है ताकि इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट हमेशा बना रहे कंपनी से। तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा। इस वीडियो में बात करेंगे TATA Power के ऊपर कुछ खबरों के बारे में और Q4 result के बारे में और एटीन्थ ऑफ अप्रैल के टारगेट के बारे में। तो दोस्तों अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, TATA Power को अगर आप देखेंगे तो आ, कल के सेशन में ज़रूर इसमें गिरावट आती हुई देखने को मिली, दो रुपये दस पैसे नीचे बंद होता हुआ देखने को मिला है। और कह सकते हैं कि लास्ट एक महीने में शेयर में आपको बीस प्रतिशत की जो तेज़ी होती हुई देखने को मिली वो अपने आप में देखिए दमदार है। लेकिन इस हफ्ते स्टॉक में कोई आपको बड़ी तेज़ी होती हुई देखने को नहीं मिली, बल्कि सात प्रतिशत की एक प्रॉफिट बुकिंग आती हुई देखने को मिल गई। शेयर अपने हाई से ट्वेंटी रुपीज़ आपको गिरता हुआ देखने को मिल चुका है। तो कह सकते हैं कि देखिए गिरावट तो अनडाउटेडली बड़ी आती हुई देखने को मिली है। और पिछला आ, कह सकते हैं ये एक हफ्ता जो रहता हुआ देखने को मिला था वहाँ पर कोई ज़्यादा बड़ी तेज़ी होती हुई देखने को नहीं मिली। अगर आप मार्केट को भी ट्रैक करते हो तो आपको देखने को मिला है कि मार्केट पूरे हफ्ते में आपको ज़्यादातर प्रॉफिट बुकिंग ही दिखाया है, कोई मूव आता हुआ देखने को नहीं मिला है। एंड उसका ही कह सकते हैं कि देखिए एक असर स्टॉक्स पे पड़ता हुआ देखने को मिला है। बट ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बिकॉज देखिए स्टॉक ने बढ़िया तेज़ी भी दिखा दी। और मुझे लगता है कि देखिए मार्केट को इस हफ्ते काफ़ी छोटा टाइम मिला है पहली बात मूव करने के लिए। अगर आप देखेंगे तो सिर्फ तीन दिन ही ट्रेडिंग होती हुई देखने को मिल पाई है, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे को। अगर आप आज देखेंगे तो थर्सडे को आज तो छुट्टी है ही है, फ्राइडे को भी कल छुट्टी रहती हुई देखने को मिलेगी, एंड सैटरडे संडे तो हॉलीडे रहता ही है। तो मार्केट अगर आप, आप देखेंगे तो पूरे चार दिन आपको बंद रहता हुआ देखने को मिला है। और उसका ही कह सकते हैं कि एक रीज़न भी था कि जो कल आपको वेडनेसडे को वीकली एक्सपायरी आती हुई देखने को मिली, उसमें काफ़ी कुछ होता हुआ देखने को मिला। शुरुआत में तेज़ी बनी एंड आखिर में अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में गिरावट बनी, क्योंकि शुरुआत में अगर आप देखेंगे तो TATA Power का स्टॉक दो सौ अस्सी रुपये तक चला गया था, टू सेवेंटी एट रुपीज़ का ओपन दिया था, बट उसके बाद तेज़ी नीचे आया और डे लो की तरफ बंद होता हुआ देखने को मिला। तो कह सकते हैं कि वो एक वीकली एक्सपायरी का देखिए कह सकते हैं ट्रिगर था जो आता हुआ देखने को मिला। बात करें एक बार वॉल्यूम्स के बारे में तो दोस्तों कल के सेशन में करीबन तीन करोड़ चौदह लाख की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। अपने आप में अगर आप देखेंगे तो बढ़िया है, three crore fourteen lakh sixty thousand two hundred and thirty two की वॉल्यूम्स आपको आती हुई देखने को मिली है कल के सेशन के अंदर। 380 ऑर्डर अगर आप देखेंगे तो बाइंग क्वांटिटी में लगते हुए देखने को मिले two seventy three point one zero के प्राइस पे, यानी वो पेंडिंग है 380 ऑर्डर्स। यानी अभी भी अगर आप देखेंगे तो लोअर लेवल्स पर अक्यूमुलेशन होता हुआ देखने को मिल रहा है, ये एक बढ़िया बात है।
डिलीवरी की बात करें तो डिलीवरी आती हुई देखने को मिली है ऑलमोस्ट कल के सेशन में, वो है 19 परसेंट। तो ठीक है, डिलीवरी का फिगर अगर आप वॉल्यूम का फिगर देखेंगे तो ठीक है, डिलीवरी हाँ एज सच कोई ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है, बट ओवरऑल कोई बड़ी दिक्कत आती हुई देखने को नहीं मिल रही है TATA Power के स्टॉक में। अब बात करते हैं दोस्तों कंपनी के क्यू फोर रिजल्ट्स के बारे में। बहुत बढ़िया खबरें निकल के आई है क्यू फोर रिजल्ट की। सबसे पहली बात तो देखिए क्यू फोर रिजल्ट की डेट निकल के आ चुकी है, प्लस क्यू फोर रिजल्ट में कंपनी क्या क्या करने वाली है कंपनी ने ये भी बताया है। तो देखिए जो कंपनी ने एक्सचेंज में फाइलिंग की है वो एक बार देख लेते हैं। तो ये दोस्तों TATA Power की तरफ से कल ये फाइलिंग की गई एक्सचेंज को, और क्या कहा गया है, A meeting of the board of directors of the company will be held on Friday 6th of May 2022 to consider inter alia the audited financial results, both standalone and consolidated, plus recommendation of dividend if any. तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी ने साफ-साफ कह दिया है कि कंपनी यहाँ पर नंबर्स पेश करती हुई देखने को मिलेगी 6 मई को। सिक्स्थ ऑफ मई को देखिए कंपनी के द्वारा नंबर्स पेश किए जाएंगे, प्लस डिविडेंड की घोषणा की जाएगी। अब डिविडेंड में अगर आप देखेंगे तो अनडाउटेडली हर बार अगर आप देखेंगे तो जब भी कंपनी साल भर दे पूरा चलती है तो उसके बाद एक फाइनल डिविडेंड पेशकश करती है। TATA Power में अगर आप देखेंगे तो इंटरिम डिविडेंड एज सच कोई आता हुआ देखने को नहीं मिला है, लेकिन फाइनल डिविडेंड डेफिनेटली देखिए यहाँ पर एक्सपेक्टेशन लगा के चल सकते हैं। लेकिन कंपनी ने यहाँ पे देखिए साइड में लिखा भी है इफ़ एनी, यानी अगर कंपनी प्रॉफिट में आती है तो डेफिनेटली देखिए कंपनी द्वारा डिविडेंड पेश किया जाएगा, लेकिन अगर लॉस में रहती है तो डिविडेंड पेश नहीं किया जाएगा। ये साफ साफ बात है जो एक अंडरस्टैंडेबल बात है, हमेशा देखिए कंपनी ये सब लिखती है। सो ओवरऑल यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस यही रहेगा कि कंपनी के द्वारा डिविडेंड अच्छा दिया जाए, डिविडेंड यील्ड के हिसाब से दिया जाए। लेकिन कंपनी ने ये भी कहा है कि जो ट्रेडिंग विंडो है, जो डेजिग्नेटेड पर्सन है उनके लिए क्लोज हो चुकी थी 25 मार्च से ही। बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अब नंबर्स किस प्रकार निकल के आते हैं TATA Power के, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। बिकॉज अगर आप देखेंगे पूरा सेक्टर के अंदर अच्छी खासी तेज़ी बनती हुई देखने को मिली है। प्लस यहाँ पर जो एक्सपेक्टेशन है मार्केट की, अगर आप पहले भी देखेंगे तो काफ़ी कुछ रिपोर्ट्स निकल के आई थी अबाउट द एक्सपेक्टेशंस, और यही कहा गया था कि जिस प्रकार से यहाँ पर बिजली की खपत होती हुई देखने को मिल रही है, यानी बिजली जिस प्रकार से देखिए कंज्यूम होती हुई देखने को मिल रही है, इसे डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। और जब डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई देखने को मिलेगी तो ये जो नंबर्स निकल के आएंगे वो बहुत बढ़िया निकल के आएंगे पावर कंपनीज़ के। स्पेशली देखिए पावर कंपनीज़ के ऊपर ये रिपोर्ट निकल के आई थी। तो अगर रिपोर्ट के मुताबिक देखा जाए तो नंबर्स बहुत बढ़िया आने चाहिए। क्यू फोर से ज़्यादा क्यू वन के नंबर्स बढ़िया आते हुए देखने को मिलेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। क्योंकि क्यू वन में अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली जो सीज़न रहता है वो समर सीज़न रहता है, वहाँ पर ज़्यादा बिजली खत आपको जाती हुई देखने को मिलती है, तो डेफिनेटली वो नंबर्स तो बहुत बढ़िया आएंगे। लेकिन क्यू फोर के नंबर्स किस प्रकार निकल के आते हैं इसके ऊपर सबकी निगाह रहेगी। क्या क्या कंपनी ने एक्विजिशंस किए हैं उसके बारे में कंपनी आपको बताती हुई देखने को मिलती है कंपनी के एजीएम में। तो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सबको वेट रहेगा कंपनी के नंबर्स का। कंपनी ने बता दिया है और याद रखिएगा डेट आप नोट कर लीजिए कि सिक्स्थ ऑफ मे 6 मई को दोस्तों यहाँ पर जो कंपनी है वो अपने नंबर्स पेश करती हुई देखने को मिलेगी। एंड नंबर्स जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं कंपनी के पर्सपेक्टिव से, बिकॉज ये पता चलेगा कि कंपनी किस प्रकार से यहाँ पर आगे आपको कामकाज करती हुई देखने को मिलने वाली है। तो बिल्कुल इसका वेट रहेगा। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कंपनी के टारगेट के बारे में, यानी स्टॉक के टारगेट के बारे में कि एटीन्थ ऑफ अप्रैल को स्टॉक में क्या लेवल्स बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। उससे पहले दोस्तों एक बड़ी खबर जो है वो भी मैंने मिस कर गया, बट ये जो खबर है वो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। BlackRock led group to invest 4000 crore in Tata power renewable, ये खबर निकल के आई है और जो खबर है वो 5:33 पीएम और अगर अभी आप देखेंगे तो 5:36 पीएम हो रही है, यानी 3 मिनट पहले खबर निकल के आई है और अपने आप में देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो देखिए BlackRock real assets together with Mubadala shall invest 4000 crore by way of equity या फिर convertible instrument at 10.53% stake in Tata power renewable. लगातार अगर आप देखेंगे तो TATA Power के अंदर इन्वेस्टमेंट की बातें चल रही थी और अब जो दोस्तों खबर है वो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 4000 करोड़ रुपए का निवेश होता हुआ देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, 4000 करोड़ रुपए का निवेश होता हुआ देखने को मिलेगा TATA Power के अंदर। और ये जो खबर है ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बढ़िया खबर है और इसके ऊपर मार्केट का रिएक्शन आता हुआ देखने को मिलेगा मंडे को। और ये खबर दोस्तों जो है वो अभी निकल के आई है, तो डेफिनेटली जब मैं वीडियो बना रहा था तब ये खबर निकल के नहीं आई थी, लेकिन अब आ चुकी है। तो इंपॉर्टेंट यही है कि देखिए जो, अ, कंपनी है उसके अंदर एक बड़ा इन्वेस्टमेंट आता हुआ देखने को मिलने वाला है 4000 करोड़ का, करीबन 10.53% स्टेक की, और एक वैल्यूएशन लगाई गई है TATA Power रिन्यूएबल बिजनेस की करीबन 34,000 करोड़। तो अपने आप में अगर आप देखेंगे तो एक बहुत बड़ा आपको इन्वेस्टमेंट आता हुआ देखने को मिलने वाला है विद अ हाई वैल्यूएशन। और यही दोस्तों यहाँ पे दिखाता है कि कंपनी का किस प्रकार से रिन्यूएबल एनर्जी का बिजनेस चल रहा है। तो डेफिनेटली इस पर भी एक रिएक्शन आता हुआ देखने को मिलने वाला है मंडे को, और इस पर देखना होगा कि किस प्रकार से कंपनी भी, आ, का स्टॉक, कंपनी का स्टॉक प्राइस करता हुआ देखने को मिलता है। तो दोस्तों अब बात करें स्टॉक के टारगेट के बारे में, तो मुझे लगता है कि देखिए जिस प्रकार के इवेंट्स प्ले आउट हो रहे हैं, मुझे लगता है कि स्टॉक में एक अच्छी खासी तेज़ी बनती हुई देखने को मिल सकती है। और जो 4000 करोड़ रुपए की खबर निकल के आई है वो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मुझे लगता है कि स्टॉक में तेज़ी बननी चाहिए, बाइंग कर सकते हैं करंट लेवल के आसपास 278, 285, ये दो टारगेट्स रहेंगे मेरे मंडे के लिए। एंड डेफिनेटली दोस्तों अगर ये खबर, अ, जिस प्रकार से निकल के आई है 4000 करोड़ की और एक वैल्यूएशन जो निकल के आया तो स्टॉक में एक अच्छा खासा रिएक्शन जरूर आना चाहिए, तो इसका ही वेट होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.